SIDDHI HINDI VIDYALAYA YouTube channel में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। बच्चों, आज हम कक्षा दसवीं में विज्ञान और टेक्नोलॉजी विषय में चैप्टर 12 विद्युत के बारे में आगे अभ्यास करेंगे। बच्चों, कल का video आपने अवश्य देखा होगा। कल के video में हमने प्रतिरोधों के श्रेणी संयोजन की लाक्षणिकता, श्रेणी संयोजन के लाभ कौन से होते हैं, श्रेणी संयोजन की हानियाँ कौन सी होती है, उन सब के बारे में हमने अभ्यास किया। कल के video में हमने श्रेणी के बारे में अभ्यास किया था। आज के इस video में हम समांतर संयोजन की लाक्षणिकताएं, समांतर संयोजन के लाभ, समांतर संयोजन की हानि, उन सब के बारे में हम अभ्यास करेंगे। सर्वप्रथम हम अभ्यास करेंगे प्रतिरोधों के समांतर संयोजन की लाक्षणिकताएं। सर्वप्रथम आज के इस video में हम पढ़ेंगे समांतर संयोजन की लाक्षणिकता है। तो कौन सी लाक्षणिकता समांतर संयोजन की होती है? बच्चों, जब मैंने आपको एक दो video पहले समांतर संयोजन का सूत्र सिखाया था video के माध्यम से, तब हमारा सूत्र वह था कि one upon R N is equal to one upon R one plus one upon R two plus one upon R three plus dot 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 one upon जितने भी प्रतिरोध है, मानो कि टोटल प्रतिरोध पी है तो वन अपन आर पी। अभी आर एन को मैंने क्या माना है? टोटल प्रतिरोध, परिपथ का समतुल्य प्रतिरोध। तो इस वाक्य को हम हिंदी में पढ़ेंगे कि समांतर संयोजन के कुल प्रतिरोध का विलोम, बच्चों समांतर संयोजन के कुल प्रतिरोध का विलोम परिपथ में जोड़े हुए घटक प्रतिरोधों के विलोम के जोड़ जितना होता है। समांतर संयोजन के कुल प्रतिरोध का विलोम परिपथ में जोड़े हुए घटक प्रतिरोधों के विलोम के जोड़ जितना होता है। वापस से बच्चों, समांतर संयोजन का कुल प्रतिरोध का विलोम परिपथ में जोड़े हुए घटक प्रतिरोधों के विलोम के जोड़ जितना होता है। मतलब जो सूत्र है उसको हमें हिंदी में बोलना है। बच्चों वापस से, समांतर परिपथ में कुल प्रतिरोध का विलोम परिपथ में जोड़े हुए घटक प्रतिरोधों के विलोम के जोड़ जितना होता है। दूसरी बात बच्चों, हमने यह पढ़ा है कि समांतर संयोजन में प्रत्येक प्रतिरोध के दो सिरों के बीच का वोल्टेज समान होता है। मान लीजिए कि हमने तीन प्रतिरोध आर वन, आर टू और आर थ्री को हमने समांतर में जोड़ा है। तीन प्रतिरोध आर वन, आर टू, आर थ्री को हमने समांतर में जोड़ा है।
बराबर बच्चों, तीन प्रतिरोध आर वन are to को हमने समांतर में जोड़ा है और ये समांतर में जोड़कर हमने सबके बीच में वी वोल्ट की बैटरी लगाई है। तो ये प्रत्येक प्रतिरोध के दो सिरों के बीच का वोल्टेज ड्रॉप समान होगा, इज इक्वल टू परिपथ का कुल वोल्टेज ड्रॉप। श्रेणी में क्या होता था, वोल्टेज ड्रॉप प्रतिरोधों के आधार पर बट जाता था। प्रतिरोधों के समांतर संयोजन में प्रत्येक प्रतिरोध के दो सिरों के बीच का वोल्टेज ड्रॉप समान रहता है और कितना रहता है, तो परिपथ के कुल वोल्टेज जितना। समांतर परिपथ में प्रतिरोधों के दो सिरों के बीच का वोल्टेज ड्रॉप समान रहता है और किसके जितना, परिपथ के कुल वोल्टेज जितना। दूसरी बात, समांतर परिपथ में प्रत्येक प्रतिरोध में से बहने वाली धारा विभाजित हो जाती है। पहले प्रतिरोध में से I one, दूसरे में से आई टू, तीसरे प्रतिरोध में से I three. समांतर परिपथ में कुल धारा प्रत्येक प्रतिरोध में विभाजित हो जाती है। किसके आधार पर? प्रतिरोधों के मूल्य के आधार पर। ओम के नियम पर से हम पढ़ते हैं आई बराबर वी बटे आर. अभी जिसका प्रतिरोध ज़्यादा होगा, जिसका प्रतिरोध ज़्यादा होगा उसमें से धारा कम जाएगी, क्योंकि जो धारा और प्रतिरोध परस्पर विलोमानुपाती है। सब प्रत्येक प्रतिरोध के वी तो समान ही है, परंतु जिसका प्रतिरोध ज़्यादा होगा उसमें से धारा कम जाएगी। मतलब जो धारा विभाजित होगी वो प्रतिरोधों के मान के आधार पर होगी। तो समांतर परिपथ में प्रत्येक प्रतिरोध में से बहने वाली धारा का मान अलग-अलग होता है और किसके आधार पर होता है? प्रतिरोध की मूल्य के आधार पर होता है। फिर चौथा प्रश्न है, या तो चौथी लाक्षणिकता हमारी होगी कि कितना प्रतिरोध होगा। तो समांतर संयोजन का कुल प्रतिरोध, मान लीजिए कुल प्रतिरोध में आर टी लेता हूँ, मान लीजिए मैंने तीन प्रतिरोध को मैंने समांतर में जोड़ा है तो उसका सूत्र बनेगा one upon R one plus one upon R two plus one upon R three. मैंने तीन प्रतिरोध को समांतर में जोड़ा है तो वैसे समांतर संयोजन का कुल प्रतिरोध का सूत्र बनेगा वन अपन आर टी बराबर one upon R one plus one upon R three बराबर। समांतर संयोजन के कुल प्रतिरोध का क्या सूत्र बनेगा? वन अपन आर टी बराबर one upon R one plus one upon R two plus one upon R three. तो हम क्या करेंगे बच्चों कि ये तीन प्रतिरोधों को हमने समांतर में जोड़ा है, उसका कुल प्रतिरोध की वैल्यूएशन क्या होगी, बराबर। तो समांतर परिपथ में जब हम प्रतिरोधों को जोड़ते हैं तो जो समांतर परिपथ का जो कुल प्रतिरोध होता है वो परिपथ में जोड़े हुए छोटे में छोटे प्रतिरोध से भी छोटा होता है। जैसे कि मैंने दो और चार, ये दो प्रतिरोधों को मैंने समांतर में जोड़ा है, तो इसका मैं कुल प्रतिरोध निकालूंगा तो मुझे प्रतिरोध कितना मिलेगा, one upon two plus one upon four is equal to three upon four. One upon two plus one upon four is equal to three upon four is equal to zero point पचहत्तर।
बराबर is equal to one upon, एक काम करते हैं, वन अपन आर टी बराबर थ्री अपन फोर आया तो आर टी बराबर क्या होगा, four upon three, R T बराबर क्या होगा, four upon three is equal to one point thirty three, is equal to कितना हुआ, वन पॉइंट थर्टी थ्री, जो परिपथ में जोड़े हुए छोटे में छोटे प्रतिरोध से भी छोटा होता है। श्रेणी में क्या था, कुल प्रतिरोध बड़े में बड़े प्रतिरोध से बड़ा था। समांतर में हम क्या करेंगे, कुल प्रतिरोध छोटे में छोटे प्रतिरोध से भी छोटा होता है। हमने जितने भी मानो कि 10, 15, 20, 25 और 30, ये मैंने पांच प्रतिरोध श्रेणी समांतर में जोड़े हैं, तो इसका कुल प्रतिरोध कितना होगा, तो 10 से भी कम। जो हमने छोटे में छोटा प्रतिरोध जोड़ा है उससे भी ये कुल प्रतिरोध समांतर में कम रहता है। तत्पश्चात हम बात करेंगे समांतर संयोजन के लाभ कि समांतर संयोजन में बच्चों आप सबको पता है कि विद्युत धारा को बहने के लिए अलग-अलग रास्ते मिलते हैं, एक से अधिक रास्ता मिलता है। मतलब हम ये सोचते हैं कि ये समांतर में मैंने पहला साधन लगाया, ये समांतर में मैंने दूसरा साधन लगाया, ये समांतर में मैंने तीसरा साधन लगाया, ए बी सी। अगर समांतर में मान लीजिए कि कोई एक साधन बिगड़ भी जाता है, कोई एक साधन समांतर में बिगड़ भी जाता है, तो बाकी के उपकरण चालू रहते। मान लो कि ये साधन में डैमेज आया तो भी विद्युत धारा यहाँ से पसार होकर यहाँ पर जाएगी, विद्युत धारा यहाँ से पसार होकर यहाँ पर जाएगी, मतलब एक साधन बंद होगा या एक बल्ब बंद होगा तो भी बाकी के बल्ब तो समांतर में चालू ही रहेंगे। जो कि श्रेणी में क्या होता था, एक बंद हो जाए तो सभी बंद हो जाते, पर समांतर में क्या होगा, एक बल्ब बंद होगा तो अभी बाकी के बल्ब तो चालू रहेंगे। इसीलिए घरेलू जो उपकरण, घरेलू विद्युत उपकरण समांतर में जोड़े जाते हैं, किसके साथ, समांतर में जोड़े जाते हैं। दूसरी बात कि समांतर संयोजन में हम जो विद्युत धारा विभाजित हो जाती है, मतलब हम विद्युत हीटर और बल्ब को अलग-अलग विद्युत धारा देना चाहते हैं, बराबर, विद्युत हीटर और बल्ब को अलग-अलग विद्युत धारा देना चाहते हैं तो समांतर में पॉसिबल है, क्योंकि श्रेणी में समान धारा बहती थी और समांतर में धारा का मान विभाजित हो जाता है। अभी विद्युत हीटर को 15 एम्पियर की धारा चाहिए, बल्ब को 5 एम्पियर की धारा चाहिए, तो वो काम हम समांतर में कर सकते हैं। दूसरी बात है कि समांतर परिपथ का जो कुल प्रतिरोध होता है वो छोटे में छोटे प्रतिरोध से भी छोटा होता है। तो H बराबर I square R T, H बराबर आई स्क्वायर आर टी के सूत्र के अनुसार, H बराबर आई स्क्वायर आर टी के सूत्र के अनुसार हम कुल प्रतिरोध छोटा होगा तो सीधी सी बात है ऊष्मा ऊर्जा का व्यय भी कम होगा। कुल प्रतिरोध छोटा होगा तो ऊष्मा ऊर्जा का व्यय भी आ, कम होगा, हम ये कह सकते हैं। दूसरी बात हम यह पढ़ेंगे कि यहाँ पर जो श्रेणी में प्रॉब्लम था वही प्रॉब्लम यहाँ समांतर में आएगा, परंतु श्रेणी में अलग-अलग धारा वाले उपकरणों को जोड़ना था, यहाँ पर अलग-अलग वोल्टेज वाले उपकरणों को यदि हम समांतर में जोड़ते हैं, एक का वोल्टेज है एक का वोल्टेज मान लीजिए 110 वोल्ट है, एक का वोल्टेज है मान लीजिए 220 वोल्ट है और एक का वोल्टेज है मान लीजिए 150 वोल्ट है। अभी समांतर में जोड़ेंगे तीनों को तो सबको समान वोल्टेज ही मिलेगा। यदि हम तीनों बल्ब को समांतर में जोड़ेंगे तो सबको समान वोल्टेज मिलेगा, और समान वोल्टेज मिलेगा तो जिसको जितनी ज़रूरत है, ठीक है, जिसको जितनी ज़रूरत है उससे ज़्यादा वोल्टेज मिल सकता है या तो कम वोल्टेज मिल सकता है, मतलब पूर्ण कार्यक्षम रूप से काम कर सकते नहीं है। दूसरी बात है, समांतर का एक हानि ये है कि जो समांतर का कुल प्रतिरोध छोटे में छोटे प्रतिरोध से भी छोटा होता है, तो ये ओम के नियम पर से V बटे आर, समांतर में वोल्टेज तो समान ही है, जो अगर प्रतिरोध कम हुआ तो धारा बढ़ेगी, मतलब धारा को नियंत्रित हम नहीं कर सकते। समांतर में हम जोड़ेंगे तो समतुल्य प्रतिरोध छोटे में छोटे प्रतिरोध से भी छोटा होता है, और छोटे में छोटे प्रतिरोध से छोटा होगा तो ओम के सूत्र के मुताबिक, ओम का नियम जो भी है उसके मुताबिक क्या होगा, धारा का मान बढ़ जाएगा। मतलब हम समांतर में जोड़कर हम धारा को नियंत्रित कर सकते नहीं हैं, समांतर में जोड़कर हम धारा को नियंत्रित कर सकते नहीं हैं। दूसरी बात कि समांतर में हम जोड़ते हैं तो प्रत्येक उपकरण स्वतंत्र रूप से शुरू हो सकते हैं, प्रत्येक उपकरण को चालू बंद हम स्वतंत्र रूप से कर सकते हैं। श्रेणी में क्या होता था बच्चों कि प्रत्येक उपकरण के लिए एक ही स्विच थी, तो प्रत्येक उपकरण को हम स्वतंत्र रूप से शुरू या तो बंद नहीं कर सकते थे, पर समांतर में हम वो कर सकते हैं, प्रत्येक उपकरण को स्वतंत्र रूप से हम चालू या तो बंद कर सकते हैं। तो बच्चों ये थे समांतर संयोजन के लाभ, हानि और लाक्षणिकताएं। बच्चों जब हम ये टॉपिक पढ़ते हैं तो मेरा आपसे एक विनती है कि जब आप समांतर के लाभ हानि पढ़ते हैं तो श्रेणी संयोजन के लाभ हानि भी साथ में पढ़ लीजिए। और भी उससे भी बड़ी विनती है कि आप परिपथ का श्रेणी संयोजन, प्रतिरोधों का श्रेणी संयोजन और प्रतिरोधों का समांतर संयोजन, ये पूरा टॉपिक साथ में पढ़िए। फर्स्ट ऑफ ऑल आप श्रेणी संयोजन पूरा पढ़िए, श्रेणी संयोजन, श्रेणी संयोजन का जो प्रतिरोध का सूत्र है उसके लाभ हानि लाक्षणिकता, फिर आप समांतर के बारे में पढ़ो। जब आपको कोई भी एक टॉपिक आ जाता है, श्रेणी आ गया तो समांतर में 50% मेहनत घट जाएगी, और समांतर आ गया तो श्रेणी में 50% मेहनत आपकी घट जाएगी। तो ये थे बच्चों श्रेणी और समांतर के लाभ हानि और लाक्षणिकता। video देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। यदि यह video आपको पसंद आया हो तो इस video को लाइक कीजिएगा, अपने मित्रों को शेयर कीजिएगा और इस SDD HINDI VIDYALAYA यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि आने वाले video का नोटिफिकेशन आपको जल्द से जल्द मिलता रहे। धन्यवाद।